Hi guys, welcome back to my channel. आज हम बात कर रहे हैं बेहद गुणकारी शहतूत के बारे में। शहतूत एक ऐसा फल है जो आमतौर पर अब दिखाई नहीं देता। शहतूत खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आजकल डायबिटीज़ एक अलग ही समस्या बन चुकी है और हर तीसरे इंसान को डायबिटीज़ की समस्या हो रही है। आप डायबिटीज़ के शिकार हो रहे हैं क्योंकि आपका खान पान ठीक नहीं है, आप बहुत सी कोई दवाइयाँ लेते हैं जिनका साइड इफ़ेक्ट भी होता है और आप कम उम्र में डायबिटीज़ के शिकार हो रहे हैं। बहुत सारे घरेलू नुस्खे हैं जिससे डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर को, ब्लड शुगर को कंट्रोल किया जाता है। जी हाँ, क्या आप जानते हैं शहतूत के जो पत्ते होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होते हैं। शहतूत का फल खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। सिर्फ शहतूत का फल नहीं बल्कि इसके पत्ते एक औषधि की तरह काम करते हैं। इसके पत्तों का सेवन करने से डायबिटीज़ की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है, मोटापे जैसी समस्या भी ठीक हो जाती है। शहतूत की पत्ती में डी ए एन जे नामक तत्व पाया जाता है जो आंत में बनने वाले अल्फ़ा ग्लूकोसाइज से मिलकर एक बैंड बनाता है। ये बैंड खून में शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है। इसके अलावा लीवर में बनने वाले अतिरिक्त ग्लूकोज को भी नियंत्रित करता है। इसकी पत्ती में एकरबोस नामक एक तत्व पाया जाता है जो खाना खाने के बाद की शुगर को नियंत्रित करता है। इसको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? सब्जी में डालकर खा सकते हैं, आप पत्तों को सलाद में खा सकते हैं। अगर आप इसकी सब्जी या सलाद नहीं खा सकते तो दिन में एक बार मुंह में रख लें और चबाएं, या आप इसको चाय के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी पत्तियों की चाय बनाकर भी आप पी सकते हैं। अब इसके अलावा इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा मोटापे के शिकार हो रहे हैं तो आप इसको मोटापा कम करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार कई जानवरों में शहतूत की पत्तियों का अर्क पीने से मोटापा कम हुआ है और उससे जुड़ी बीमारी भी कम हुई है। दिल के रोगियों के लिए भी बहुत अच्छा है, साथ ही खून साफ करता है। इसकी पत्तियों की चाय पीने से आपका खून साफ होता है, त्वचा से संबंधित रोग ठीक होते हैं। साथ ही अगर आपको कोई स्किन एलर्जी है तो उससे भी छुटकारा मिलता है। मुहासे भी ठीक करता है। शहतूत की पत्तियों और नीम की छाल को बराबर मात्रा में पीसकर इसको अपने चेहरे पर लगाएं। इसका लेप अपने चेहरे पर लगाएं, जिसको लगाने से आपके मुहासे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं।
ये थी शहतूत से जुड़ी कुछ बातें जो आपकी बीमारियों को ठीक करती हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जुड़े रहिए KALPNA all in 1 के साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शहतूत खाना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। आज से ही अपनी डाइट में शहतूत को शामिल करें।